फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F15 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फोन की जो वॉल्यूम है वो ऑटोमेटिक अप एंड डाउन होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपकी मोबाइल फोन की जो वॉल्यूम होती है कभी भी अगर ऑटोमेटिक कम या ज़्यादा होने लगती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है, सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फोन में ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड में ये एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच का सामना डेटा जीरो हो जाता है। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है, तो यहाँ पर आपने जो एंड्रॉइड सिस्टम सेलेक्ट किया था ना, इसी इसके ठीक नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू, इसे भी टैप करना है। इसके अंदर भी आपको नीचे स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर भी आपको इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पर ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले भी दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन का जो डेटा है ना उसका आप बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है ना। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।